नमस्कार दोस्तों, competition Community में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं हेमंत प्रधान। जैसा कि आप सभी को पता है, CGPSC mains programme competition community के द्वारा स्टार्ट किया गया एक खास इनोवेटिव इनिशिएटिव है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए जो भी CGPSC एस्पिरेंट हैं। और हमें इस बात को लेकर बड़ी खुशी हो रही है कि जितने भी स्टूडेंट्स हैं इसमें आ चुके हैं और लगातार इसमें आंसर राइटिंग कर रहे हैं, लगातार उनके आंसर्स में इंप्रूवमेंट दिखना चालू हो गया है। और ऐसे सभी स्टूडेंट्स से मैं आग्रह करूंगा जो अभी तक Discussion Community वाले प्लेटफॉर्म में अभी तक अपने आंसर्स अपलोड नहीं किए हैं या अभी आंसर राइटिंग करने के फील्ड में नहीं उतरे हैं, जल्द से जल्द आइए और खूब सारी पढ़ाई करके अपने दिमाग की हर वो ज़रूरी बातें जो सिलेबस पे बेस्ड हैं आपको आंसर राइटिंग करके आप उसमें उतारिए, जिसके बाद हम उसका आपको एक इम्पॉर्टेंट फीडबैक देंगे जिससे कि आप एग्ज़ाम में आप काफ़ी ज़्यादा लाभान्वित होंगे, यानी कि विदाउट मिस्टेक आप एग्ज़ाम में जाएंगे। तो देर किस बात की, आइए और जल्दी से जल्दी हमसे जुड़िए, ठीक है। तो जैसा कि आपको पता है कि हमारे वेबसाइट में आ, जो 26 फरवरी को एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक जो पेपर 4 के भाग 3 का पार्ट है, यानी कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी का यह टॉपिक है, जिसमें टॉपिक था कि भारत में विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी का विकास। इस टॉपिक से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन अपलोड किए गए थे, जिसमें काफ़ी सारे स्टूडेंट ने आंसर राइटिंग की, कुछ के आंसर्स अच्छे लगे और कुछ के आंसर्स में जो है ग्रेजुअली इंप्रूवमेंट दिखना स्टार्ट हो गया है। तो मैं ऐसे सभी स्टूडेंट्स को काफ़ी ज़्यादा अप्रिशिएट करूंगा और ऐसे सभी स्टूडेंट जो अभी तक आंसर राइटिंग के फील्ड में नहीं उतरे हैं, आइए आपके लिए एक इनोवेटिव प्लेटफॉर्म हम उपलब्ध करा रहे हैं और इस इनोवेटिव प्लेटफॉर्म का आप भरपूर उपयोग करिए और ज़्यादा से ज़्यादा इसका बेनिफिट लीजिए, ठीक है। तो जैसे कि उस दिन में जो क्वेश्चन अपलोड किया गया था 26 फरवरी को, तो उससे संबंधित जो प्रश्न है आइए हम उसको डील करना प्रारंभ करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले अगर आप देखेंगे कि इसके पूर्व की क्लास में जैसे हमारे जो, आ, जो इम्पोर्टेंट फैकल्टी मेंबर्स के द्वारा बहुत सारे गाइडलाइंस दी गई थी, उन गाइडलाइंस को बिल्कुल फॉलो करें, क्योंकि सटीक आंसर, सारगर्भित आंसर आपको अच्छे अंक दिलाएंगे, ठीक है। तो उन्हीं बातों को इम्प्लीमेंट करते हुए आइए हम क्वेश्चंस की ओर चलते हैं। तो देखिए, आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा सबसे पहला क्वेश्चन प्रौद्योगिकी से क्या अभिप्राय है, व्हाट डज टेक्नोलॉजी मीन। इस प्रश्न का उत्तर किस प्रकार होगा? दो अंक का प्रश्न है, तीस शब्द में आप इसे लिखना है। तो साधारणतः हम क्या है, इतने छोटे शब्द वाले, इतने छोटे क्वेश्चंस के आंसर हम कई तरीके से लिख सकते हैं, लेकिन क्या वो सटीक आंसर होना चाहिए जिससे कि आपको अच्छे अंक मिले, यानी टू अपॉन टू मिले। तो जैसे कि मैं प्रयास करता हूं कि एक अच्छा आपको उत्तर दे पाऊं। तो जैसे कि इसका उत्तर किस प्रकार लिखा जा सकता है कि जो साइंस का जो एप्लीकेशन पार्ट होता है वो क्या होता है, एक्चुअली टेक्नोलॉजी होता है। The application part of science is technology, और science is based on various type of principles and laws. On the basis of laws and principles, when science comes into action, this is called a technology. ठीक है, मैंने कहा कि विज्ञान नियमों एवं सिद्धांतों पर आधारित होता है। साइंटिस्ट इसे क्या करते हैं, प्रतिपादित करते हैं, डिस्कवर करते हैं, और इन्हीं सिद्धांतों और नियमों पर आधारित जब हम अनुप्रयोग करते हैं, यानी विज्ञान के नियमों एवं सिद्धांतों पर आधारित अनुप्रयोग को हम क्या कहेंगे, प्रौद्योगिकी कहेंगे। आई रिपीट, विज्ञान नियम एवं सिद्धांतों से बंधे होते हैं या विज्ञान नियम एवं सिद्धांतों से बने होते हैं, वैज्ञानिक इसे प्रतिपादित करते हैं और इन्हीं विज्ञान के नियमों एवं सिद्धांतों पर आधारित अनुप्रयोग को हम क्या कहते हैं, टेक्नोलॉजी या प्रौद्योगिकी कहते हैं। और एक लाइन और ऐड करिएगा, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी एक दूसरे के पूरक हैं, they are complement of each other, science and technology. ठीक है, इतना आपने समझ गए होंगे। अब आपको यहाँ पे एक दो एग्जाम्पल लिख लीजिए कि विज्ञान के नियमों आधार नियमों एवं सिद्धांतों पर आधारित जो टेक्नोलॉजी है वो कई तरीके से हो सकती है, जैसे कि अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी, स्पेस टेक्नोलॉजी, रक्षा प्रौद्योगिकी, ठीक है, परमाणु प्रौद्योगिकी, बायोटेक्नोलॉजी, जैव प्रौद्योगिकी, सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी, नैनो टेक्नोलॉजी, नैनो प्रौद्योगिकी आदि। ये एक दो एग्जाम्पल आप पुट कर दिए। ऑल्दो इसमें एग्जाम्पल नहीं पूछा है, लेकिन आपको एग्जाम्पल पुट करेंगे तो आपका आंसर फुलफिल होगा। ठीक है, देखो आपको यहाँ पे चीज़ें क्या समझनी है, यहाँ पे ज़रूरी बातें क्या थी। देखो मैंने बताया था इसके पूर्व की क्लास में कि वो क्या ज़रूरी फैक्ट्स हैं जो इसमें हम डाल सकते हैं। तो सटीक शब्द, सारगर्भित उत्तर हमने लिखा, पूरी तरह से विज्ञान की भाषा में हमने लिखा और उसके एग्जाम्पल हमने पुट किया। अब देखिए मैं इसे एग्जाम्पल के तौर पर आपको बताता हूं। जैसे कि बहुत सारे प्रौद्योगिकियां हैं, जैसे कि अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी की बात है तो अंतरिक्ष के नियमों पे, अंतरिक्ष के या विज्ञान के बहुत सारे नियम और सिद्धांत हैं।
इन्हीं नियमों पर कार्य करने वाला हमने डिवाइस या उपकरण बनाया, उसे हम क्या कहते हैं, सैटेलाइट कहते हैं। तो सैटेलाइट बनाया कौन? इंजीनियर्स ने बनाया, और वो किस पे आधारित है? विज्ञान के नियमों पर आधारित है। लेकिन इसी सैटेलाइट को जब हम स्पेस में भेज देते हैं तो उससे हमको सर्विसेज लेना प्रारंभ करते हैं, यानी सेवाएं लेनी प्रारंभ करती हैं। तो उसका एप्लीकेशन पार्ट है, अनुप्रयोग वाला पार्ट है। तो अनुप्रयोग क्या है? वही आपकी टेक्नोलॉजी है। तो उससे हम क्या है, जैसे मौसम संबंधी आप सर्विस लिए, आप जो कम्युनिकेशन या संचार वाली हम सर्विसेज ले रहे हैं, या आप स्वास्थ्य से संबंधित जो है कुछ आप सेवाएं ले रहे हैं, या आप कह सकते हैं दूसरे वेदर से रिलेटेड मौसम संबंधित या बहुत सारे आंकड़े आप प्रस्तुत कर रहे हैं या आंकड़ों का आप उपयोग कर रहे हैं, ये सब क्या है वास्तव में the example of technology. The services is called a technology. When science comes into action it is called a technology. ठीक है, तो ये जरूरी बातें आप इसमें नोट कर सकते हैं। अब आते हैं प्रश्न नंबर टू की ओर। Come to the second question, that is e technology के क्या लाभ हैं? What are the benefits of e technology? E technology, the services, the technology which is based on internet and computers is called e technology. ऐसी सेवाएं या प्रौद्योगिकी का वह भाग जो इंटरनेट एवं कंप्यूटर पर आधारित होता है, ई टेक्नोलॉजी होता है। ठीक है, ई टेक्नोलॉजी कहलाता है। अब इसके बहुत सारे एस्पेक्ट्स हैं, बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। ठीक है, आपको यहाँ पे डेफिनेशन नहीं पूछा, लेकिन हम एक सरल लाइन लिख देते हैं कि ई टेक्नोलॉजी है क्या। उसके बाद हम पूरा फोकस किस पे कर रहे हैं, पूरा फोकस इसके बेनिफिट या लाभ पे। तो सबसे पहले आप किसे लिखें, सबसे पहले हम लिख सकते हैं the very very important part of our the various schemes, वो क्या होता है, डिजिटल इंडिया स्कीम। तो डिजिटल इंडिया को आप लिखें, उनके नाइन पिलर्स हैं। ठीक है, they all the all nine pillars are based on a e technology. सभी आठ जो नौ पिलर्स हैं, नौ स्तंभ हैं, वो किस पे बेस्ड हैं, वो आपके ई टेक्नोलॉजी पे बेस्ड हैं। ठीक है, तो उसे आप लिख लें। ई गवर्नेंस लिखें। गवर्नेंस का मतलब ये होता है कि आप शासन चलाने में ई टेक्नोलॉजी का भरपूर उपयोग करेंगे, जिससे कि जो आ, वीकर सेक्शन है या जो लोअर साइड पे बैठे वाला, जो या अंतिम दूरस्थ एरिया में बैठे होने वाला या दूरस्थ स्थिति में रहने वाला हर वो आ, जो नागरिक है उस तक आप अपनी सेवाएं पहुंचा पा रहे हैं। यानी the equitable distribution of services and the other part. ठीक है, तो ये चीज़ें आप लिख सकते हैं। मैंने कहा पहले डिजिटल इंडिया, ई गवर्नेंस डाल सकते हैं।
सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी, ICT, information and communication technology, ठीक है, ये डाल सकते हैं। द द सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री, इसका फायदा हमको भारत गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को मिल रहा है, ठीक है। तो ये बड़े लाभ हैं। सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री भारत में बहुत बड़ा आकार है, वो उसका बहुत बड़ा योगदान है। तो ये सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री खड़ा किया, खड़ा कैसे हुआ? Because of this e technology, ठीक है। इसके बाद अगर आप और लिखना चाहें तो टेलीमेडिसिन, ठीक है, टेलीमेडिसिन लिखें। ई कोर्ट भी स्टार्ट हुआ है, आपको बता दूं, ई कोर्ट आप समझते हैं जो जुडिशियल पार्ट ने या जुडिशियरी ने पहली बार टेक्नोलॉजी का प्रयोग करते हुए दिल्ली के पास फरीदाबाद में, यानी कि पंजाब और हरियाणा गवर्नमेंट ने ये स्टार्ट किया है, मतलब उनकी मदद से आ, Punjab and Haryana high court ने स्टार्ट किया फरीदाबाद में पह, फरीदाबाद में पहला ई कोर्ट। तो जितने टेक्नोलॉजी के मदद से हम बहुत सारे केसेस को सुलझा रहे हैं, ठीक है। तो ये एक इनोवेटिव साइट है, इसलिए मैं इसे आपको बता रहा हूँ। वैसे तो बहुत सारे इसमें लिखा जा सकता है। स्वास्थ्य एवं चिकित्सा क्षेत्र में ई टेक्नोलॉजी बहुत कारगर साबित हो रहा है। आप देखते हैं आज जब हम एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात करेंगे तो ई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में इसी ई टेक्नोलॉजी का बहुत बड़ा योगदान आने वाला है। तो इस प्रकार आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को भी आप लिख लें। इसके अलावा जैसे कुछ और चीज़ें जैसे आपको मैं बताना चाहूँगा, एजुकेशन में क्रांति लाई जा सकती है, ठीक है, तो ये जरूर लिख लें। तो मोटा मोटा आपको मैंने चार पांच पॉइंट में बता ही दिया। चार नंबर के क्वेश्चन में आप सिक्सटी वर्ड्स में ये जरूरी बातें जरूर लिखें। और आपको एक और महत्वपूर्ण शब्दावली भी मैं बताना चाहूँगा, मानव संसाधन विकास, ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट में बहुत बड़ा योगदान हो सकता है ई टेक्नोलॉजी का। इसका मतलब ये है कि जितने भी गवर्नमेंट, जितने भी जो भारत में आ, कहना चाहिए, जितने भी आ, जो नागरिक हैं, तो नागरिक जैसे आप देखते हैं भारत की जनसंख्या आज 130 करोड़ आसपास पहुंच चुकी है। अब इतने बड़ी जनसंख्या में जो ट्रेंड या स्किल्ड जो पर्सन है उनकी संख्या काफ़ी कम है, या कहना चाहिए अपेक्षाकृत कम है। तो इनको इसे क्या कहते हैं हम, डेमोग्राफिक डिविडेंड, जनसांख्यिकी लाभांश कि 18 से लेके 35 या जो युवा वर्ग की जो हैं, इनको अगर ट्रेंड नहीं किया जाए तो यही बाद में हमारे लिए बोझ बन सकते हैं, लेकिन इसे ही ट्रेन कर दिया जाए तो हमारे हमारे लिए यही सबसे बड़ा एसेट बन सकते हैं। तो इसी डेमोग्राफिक डिविडेंड को, जनसांख्यिकी लाभांश को ट्रेन करने में ई गवर्नेंस या ई कोर्ट या ई से रिलेटेड कोई भी आपकी सर्विसेज बहुत बड़ा योगदान दे सकती हैं। ठीक है, कह सकते हैं कि आप ई टेक्नोलॉजी का एक बहुत बड़ा जो एस्पेक्ट है वह लोगों को स्किल्ड करने में या उनको एजुकेशन देने में एक बहुत बड़ा योगदान हो सकता है। ये ज़्यादा इलाबोरेटिव फॉर्म में बता रहा हूँ, लेकिन आप इसको संक्षिप्त फॉर्म में कुछ कुछ ज़रूरी बातें आप इस प्रकार लिख सकते हैं। ठीक है, तो समझ गए आप। तो नटसेल में क्या बताया मैंने, कि आपको जो गवर्नमेंट के जो बहुत महत्वपूर्ण एस्पेक्ट हैं, जैसे मैंने डिजिटल इंडिया है ना बताया, ई गवर्नेंस बताया, ई कोर्ट बताया, आपको जो सूचना संचार प्रौद्योगिकी का जो सॉफ्टवेयर वाला पार्ट मैंने बताया, या आप इनके जो स्वास्थ्य एवं जो बुनियादी सुविधाएं हैं इनसे संबंधित चीज़ों को दूर करने के लिए, वीकर सेक्शन या कमज़ोर वर्ग तक पहुंचाने के लिए जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की या गवर्नमेंट की जो बहुत महत्वपूर्ण योजनाएं हैं, तो वो सब योजनाओं को इसी ई टेक्नोलॉजी की मदद से सुलझाया या उनको लाभ पहुंचाया जा सकता है। इस प्रकार इसे लिखें। अब come to the next question, that is अंतरिक्ष क्षेत्र में भारत के नए आयामों पर टिप्पणी करें। The comment on India's new dimension in space sector. तो ये दोस्तों आपको मोबाइल कोर्स के समय में मैं स्पेस टेक्नोलॉजी के बारे में काफ़ी सारा डिटेल में बताया था कि उसका उद्गम कैसे हुआ, उसका विकास कैसे हुआ और विकास के विभिन्न चरण क्या थे। विभिन्न चरणों को पार करते हुए आज हमने जो एक कीर्तिमान स्थापित किया है, माइलस्टोन स्थापित किया है, वह क्या है। और आज जब हम अंतरिक्ष क्षेत्र की बात करते हैं तो विश्व के शीर्ष देशों में भारत का नाम या स्थान आता है। तो इन सब के बारे में मैंने मोबाइल कोर्स में ऑलरेडी बता रखा था, तो ये क्वेश्चंस को डील करते तो आपको वो ज़रूरी फैक्ट्स ज़रूर याद आते जो हमने मोबाइल कोर्स में डिस्कस किया था। तो आइए हम बात करते हैं इसका जो आंसर किस प्रकार हो सकता है। दोस्तों ये आठ नंबर का क्वेश्चन है, तो आठ नंबर के क्वेश्चंस को अगर आप यहाँ पे सॉल्व करेंगे तो किस क्या ज़रूरी फैक्ट्स हो सकते हैं। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे नए आयाम की बात हो रही है, नए आयाम की बात हो रही है तो इसे आप किस प्रकार लिखेंगे कि प्रेजेंट की चीज़ों को थोड़ा ज़्यादा समावेश करेंगे क्योंकि नए आयाम न्यू डायमेंशन पूछा है, ठीक है। दूसरा कि वो माइलस्टोन को लिखना ना भूलें जो हमने पूर्व में स्थापित किया है, क्योंकि वो अपने आप में नए आयाम ही थे, ठीक है। तीसरा कि आप इसमें करंट की कुछ चीज़ों को डालें, ठीक है, ये तीसरा एस्पेक्ट हो सकता है। और दोस्तों उसके बाद देखते हैं कि किसी भी रिलेटेड बड़ी जो हस्ती का नाम या बड़े साइंटिस्ट का नाम लिखना ना भूलें। जैसे इसमें आप विक्रम साराभाई का नाम लिख सकते हैं। आ, इसके अलावा आप इसमें हाल ही में जो चर्चित कुछ महत्वपूर्ण उपलब्धियों को लिख सकते हैं। तो चौथा पॉइंट मैं किसके वो करूंगा, किसी भी चर्चित बातों पर यहाँ पे आप लिख सकते हैं जो लेटेस्ट चीज़ें हैं। तो आइए इसे इम्प्लीमेंट करते हैं कि क्या-क्या इसका आंसर हो सकता है। तो सबसे पहले इसका प्रेजेंट सिनेरियो क्या है। तो सबसे पहले आप देखें कि इस प्रश्न का उत्तर अगर लिखते हैं तो बड़ा ही आ, कहना चाहिए विशिष्ट तरीके से इसका उत्तर लिखा जा सकता है। तो वो स्पेसिफिक जो तरीका है वो क्या हो सकता है। तो जैसे मैं इसे कहूँगा कि विश्व के शीर्ष देशों में अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में भारत का स्थान है और भारत आज अपने अंतरिक्ष प्रोग्राम की सटीकता, सफलता एवं अपनी जो नवाचारी विधियों के कारण आज भारत का स्थान शीर्ष देशों में गिना जाता है। ठीक है, दूसरी मैं लाइन तुरंत ऐड करते हुए चले जाऊंगा कि भारत ने चंद्रयान, मंगलयान और गगनयान, आदित्य एल वन और कार्टोसैट जैसे महत्वपूर्ण जो है अभियान जो है यहाँ पे भारत के अंतरिक्ष क्षेत्र में गिने जाते हैं, शुमार होते हैं। इसके अलावा भारत ने ऐसे भी कीर्तिमान स्थापित किए हैं, लगातार 104 सैटेलाइट का एक साथ प्रक्षेपण जो है किसी भी देश के द्वारा पहली बार किया गया था। भारत के द्वारा अंतरिक्ष क्षेत्र में इसका जो व्यापारिक दृष्टिकोण है उसे भी बदला। भारत ने एंट्रिक्स कॉरपोरेशन की स्थापना के बाद वर्ष 2018 में NSIL new space India limited की स्थापना की, जो SSLV small satellite launch vehicle पे पूरी तरह फोकस रहेगा। और जैसा कि आपको पता है कि हाल ही के अगर डेटा हम देखते हैं तो उस महत्वपूर्ण डेटा का समावेश जरूर करें जो मैं आपको शेयर कर रहा हूं। जैसे कि आज के सिनेरियो में देखते हैं कि 109 स्पेसक्राफ्ट मिशन हो चुके हैं, सत सत सेवेंटी सेवन लॉन्च, इसमें 77 क्या है, लॉन्चिंग मिशन है। इसके अलावा 10 स्टूडेंट सैटेलाइट हैं और अब तक जो इसरो की वेबसाइट के हिसाब से 319 हमने क्या किया है, विदेशी उपग्रह का सफलतापूर्वक प्रक्षेपण कराया है। तो यह अपने आप में यहाँ वर्तमान की सफलता की कहानी बयां करने के लिए काफ़ी है। इसके अतिरिक्त दूसरा पॉइंट जब आएंगे माइलस्टोन के बारे में, तो माइलस्टोन के बारे में जब भी बात आएगी तो याद रखिएगा भारत ने अपना पहला सैटेलाइट जो है 1975 में छोड़ा और 1969 इसरो की स्थापना वर्ष के बाद जब 1975 में हमने आर्यभट्ट को प्रक्षेपण किया, उसके बाद क्रमशः हम सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल यानी कि एस एल वी थ्री का प्रक्षेपण किया। 1990 के दशक में हमने Polar satellite launch vehicle PSLV का नाम लिखना ना भूलें, तो polar satellite launch vehicle PSLV का निर्माण किया। वर्ष 2000 के दशक में हमने जियोसिंक्रोनस लॉन्च व्हीकल जीएसएलवी का प्रक्षेपण किया, इसका भी उल्लेख करना ना भूलें। इसके बाद आप देखते हैं कि आज जीएसएलवी मार्क थ्री, जिसे आप कहते हैं जो काफ़ी हैवीएस्ट सैटेलाइट को भी लॉन्च करने में जो है वो अपने आप में काफ़ी सक्षम है। तो जैसे जी सैट इलेवन जो भारत का जो है काफ़ी जो हैवीएस्ट सैटेलाइट में गिना जाता है, या कहें तो सबसे हैवीएस्ट सैटेलाइट है टिल डेट तक, उसे G S L V mark three की मदद से लॉन्च किया गया था, तो उसकी भी भूमिका बताएं। और इसके बाद जो माइलस्टोन में देखते हैं कि इंडिया का जो मेडन अटेम्प्ट था, पहले ही प्रयास में हम मंगलयान को सफल बनाए थे, जो किसी भी देश के द्वारा नहीं किया गया है। चंद्रयान टू अपने आप में काफ़ी सफल हम कहेंगे, और उसके बाद चंद्रयान थ्री और भविष्य के जो महत्वपूर्ण जो हमारे पास जो प्रोजेक्ट हैं या मिशन है, गगनयान है, आदित्य एल वन है, और अंतरिक्ष में भारत का स्वयं का स्टेशन होगा, स्पेस स्टेशन होगा, इसकी ओर हम तेजी से आगे बढ़ रहे हैं। तो इसे इस प्रकार लिख लें। उसके बाद देखते हैं करंट का जो डेटा है वो क्या है। तो करंट में हाल ही में हमने कार्टोसेट थ्री लॉन्च किया है, जो क्या है, the sharpest eye on earth कह सकते हैं, जो भारत का अब तक का सबसे, या कहें विश्व का सबसे जो शार्पेस्ट कैमरा है उसमें लगा है, जिस जो जो है भारत को क्या है काफ़ी सारी चीज़ें सर्विसेज प्रोवाइड करेगा, ठीक है, जो कार्टोग्राफी प्रोवाइड करेगा, कार्टोग्राफी सर्विसेज प्रोवाइड करेगा, यानी मानचित्रों को या मैपिंग वगैरह में आपको काफ़ी हेल्प करेगा। इसके बाद एक और एंगल लिखें कि भारत का अपना जीपीएस यानी कि नाविक जो है, इसे भी ज़रूर ऐड करना ना भूलें। देखो दोस्तों, मैं बहुत सारे पॉइंट्स बना रहा हूँ, हो सकता है आपको ये आंसर थोड़ा ज़्यादा एक्सप्लेनेटरी लग रहा है, लेकिन ज़रूरी फैक्ट्स मैं आपको बता दे रहा हूँ। आप उसको कुछ को स्किप भी करें, कुछ को लिखें, तो भी आपके लिए वो आंसर अपने आप में आठ नंबर के क्वेश्चन के हिसाब से मोर देन सफिशिएंट रहेगा, ठीक है। तो ये माइलस्टोन के बारे में मैंने बता दिया। उसके बाद जो करंट में जो कुछ चर्चित नाम है या कुछ आ, पूर्व में भी किसी का नाम चर्चित होगा, जैसे इसके बाद आप प्रेजेंट में सीधा चले जाएं तो प्रेजेंट में अगर आप देखते हैं तो ऐसे नाम क्या है, के सिवन का नाम लिख सकते हैं जो इसरो के चेयरमैन हैं, तो उनकी मदद से क्या है बहुत सारी हमने अभी हाल ही में सफलताएं अर्जित की हैं, तो ये सब आप लिख सकते हैं। ये सभी क्या सभी क्या है, नए आयाम है, न्यू डायमेंशन है, ठीक है। तो आपको नट सेल में बता रहा हूँ, व्यापारिक एंगल मैंने बताया, कॉमर्शियल एंगल क्या है, एंट्रिक्स कॉर्पोरेशन और एनएसआईएल।
न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड। उसके बाद जो माइलस्टोन मैंने बता दिया उन माइलस्टोन्स के बारे में लिखें। उसके बाद आप देखेंगे जो लेटेस्ट जो करंट के डेटा वगैरह हैं, तो करंट के डेटा के हिसाब से आने वाले समय में हम गगनयान, आदित्य एल वन, अपना भारत का स्वयं का स्पेस स्टेशन और हम धीरे से मंगलयान टू की ओर भी आगे बढ़ेंगे। इसके अलावा हम नाविक जैसे महत्वपूर्ण सर्विसेज को अपग्रेड भी करेंगे और भविष्य में जो हम जिस मोबाइल को जैसे देखते हैं, जो मोबाइल जो अमेरिकी जीपीएस पे बेस्ड है, जल्द ही भारत की जीपीएस यानी नाविक पे बेस्ड जो है जीपीएस पे कार्य करने वाला मोबाइल भी होगा। तो ये आपका एक करंट का एस्पेक्ट है, ठीक है। तो ये सब क्या है, अंतरिक्ष क्षेत्र में भारत के नए आयाम हैं। अब come to the next question जो आपके लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आप इसमें स्क्रीन पे देख रहे होंगे, भारत में वर्तमान विज्ञान प्रौद्योगिकी के विकास पर विस्तृत चर्चा करें, detailed discussion on the development of current science and technology in India. दोस्तों इस प्रश्न को बहुत ही अच्छे तरीके से डील की जा सकती है। तो किस प्रकार इसका एक फ्रेमिंग होगा, इस फ्रेमिंग की ओर हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो आइए हम चलते हैं, इसका एक सही उत्तर कैसे होगा। चूंकि ये दीर्घ उत्तरी प्रश्न है तो दीर्घ उत्तरी प्रश्न के लिए आपको एक सही रणनीति बनाने की बहुत आवश्यक होती है, ठीक है। तो इसे इस प्रकार देखें। तो आइए देखते हैं इसका एक सही आंसर किस प्रकार हो सकता है। तो दोस्तों सबसे पहले देखिए क्वेश्चन में क्या पूछा है, भारत में वर्तमान विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी का विकास पूछा है। तो वर्ड आप देखें वर्तमान, तो आपको ज़्यादा पास में न जाके प्रेजेंट की चीज़ों को ज़्यादा से ज़्यादा बताना है, ठीक है। अगर ये वर्तमान वर्ड नहीं होता तो उसका उस क्वेश्चन का जो आंसर है वो पूरी तरह से तो नहीं लगभग, लेकिन मेजरली क्या है वो चेंज हो जाता, क्योंकि आपको पास की कुछ जो हम आपको पता है भारत का विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी क्षेत्र में एक स्वर्णिम इतिहास रहा है। तो पुरानी चीज़ों को आप वो आर्यभट्ट के ज़माने से लेके आज़ादी के पूर्व तक, आज़ादी के बाद की स्थिति, वो सब चीज़ों को आपको इसमें उल्लेखित करना होता और उसके बाद प्रेजेंट की चीज़ें इसमें डालनी होती। अब चूंकि यहाँ वर्तमान प्रेजेंट सिनेरियो के बारे में ज़्यादा पूछा है तो प्रेजेंट की चीज़ों का उल्लेख ज़्यादा करना है, प्लस जो पुरानी चीज़ें हैं, जो पुरानी चीज़ों कहने का मतलब जो हाल फिलहाल या पिछले कुछ दशकों में जो महत्वपूर्ण गतिविधियां हुई हैं उनका भी थोड़ा समावेश करना आवश्यक है, ठीक है। तो इसका एक सही उत्तर किस प्रकार हो सकता है 175 वर्ड्स के हिसाब से आइए इसे देखते हैं। तो सबसे पहले देखिए आपको पता होगा भारत की पांच महत्वपूर्ण विज्ञान नीतियां घोषित की जा चुकी थी। उसके बाद छठी नीति के रूप में सिक्स्थ हमारी जो पॉलिसी आई वह क्या आया, प्रौद्योगिकी विजन यानी टेक्नोलॉजी विजन 2035 के रूप में आया। ठीक है, तो ये टेक्नोलॉजी विजन 2035 जो आया इसका उल्लेख सर्वप्रथम ऊपर इसलिए कर दे कि इस, जिससे आपके उत्तर की झलक दिख जाएगी कि आप एकदम करंट सी चीज़ों को स्टार्ट करें, प्रेजेंट सिनेरियो बता रहे हैं। आपको पता होगा इसमें 12 ऐसे क्षेत्र डिसाइड किए गए हैं, टारगेट किए गए हैं जिनका विकास इस प्रौद्योगिकी की मदद से करनी है। तो उन क्षेत्रों में जैसे आप देखेंगे शिक्षा, चिकित्सा एवं स्वास्थ्य यानी कि एजुकेशन है ना, आ, इसके बाद देखते हैं आ, जो चिकित्सा एवं स्वास्थ्य, उसके बाद देखते हैं फूड एंड एग्रीकल्चर यानी कि खाद्य एवं कृषि, उसके बाद देखते हैं आपका जल, इन्वायरमेंट, ठीक है, वाटर, इन्वायरमेंट, इसके बाद एनर्जी, उसके बाद देखते हैं जो मैन्युफैक्चरिंग पार्ट है विनिर्माण, उसके बाद देखते हैं ICT, information and communication technology, research आदि ऐसे 12 क्षेत्र डिसाइड किए गए हैं किसमें, टेक्नोलॉजी विजन में। तो ये आज हम, हमारी टेक्नोलॉजी इस इतनी आगे बढ़ चुकी है कि हम टेक्नोलॉजी की मदद से ऐसे बड़े टारगेट हम डिसाइड किए हुए हैं। तो ये अपने आप में हमारा प्रेजेंट सिनेरियो दिखाएगा। उसके बाद आज इस, आज भारत की स्थिति कहाँ है, विश्व की तीसरी बड़ी वैज्ञानिक जनशक्ति यानी कि जो सबसे ज़्यादा साइंटिस्ट हैं तो उसमें थर्ड रैंक है हमारे पास। आपको पता होगा जितने भी बड़े-बड़े वैज्ञानिक अनुसंधान केंद्र हैं या ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनमें जो है ये साइंटिस्ट या इंजीनियर्स या डॉक्टर्स या रिसर्चर्स या रिसर्च स्कॉलर्स या ये सभी जो क्या हैं आज भारत की जनशक्ति के रूप में हमको प्रदर्शित कर रहे हैं। तो इस मामले में भारत जो है विश्व के तीसरी बड़ी वैज्ञानिक जनशक्ति के रूप में है। रिसर्च में आज हम विश्व के शीर्ष देशों में शामिल हैं। रिसर्च अनुसंधान किसी भी देश का एक काफ़ी महत्वपूर्ण भाग होता है। सोचिए कि किसी देश की वास्तविक स्थिति या कहें तो अर्थव्यवस्था से लेकर उनकी आ, जो वर्तमान स्थिति अगर अच्छी ना रहे तो रिसर्च एंड डेवलपमेंट बिल्कुल भी नहीं हो पाता। आप मिडिल ईस्ट के किसी भी कंट्री में कितना भी वो धनी हो, लेकिन वहाँ पे अशांति है, वहाँ की अर्थव्यवस्था, वहाँ की मतलब सब चीज़ें काफ़ी डिस्टर्ब है, तो वहाँ रिसर्च एंड डेवलपमेंट पॉसिबल नहीं है। लेकिन भारत जैसे देश में आज देखते हैं तो रिसर्च के मामले ये शीर्ष देशों में शामिल है। दोस्तों तीन प्रकार के रिसर्च होते हैं, उसे याद रखिएगा। एक होता है बुनियादी रिसर्च यानी जो बेसिक रिसर्च होता है। दूसरा आप देखते हैं जो अप्लाइड रिसर्च है यानी कि जो अनुप्रयोग पे आधारित रिसर्च है। और तीसरा होता है तो एक्सपेरिमेंटल रिसर्च जो प्रयोगों पे आधारित होता है। तो इसमें जो बुनियादी रिसर्च मामले में भारत शीर्ष देशों में शामिल है। आप ये बात I think समझ गए होंगे। तो रिसर्च में शीर्ष देशों में शामिल है, तो ये हमारा विज्ञान प्रौद्योगिकी का विकास ही है एक्चुअल में। और वर्तमान में आज देखते हैं तो ऐसे बहुत बड़े-बड़े गौरवमयी ऐसे संस्थान हैं जो भारत को विश्व पटल पर जो है साइंस एंड टेक्नोलॉजी के फील्ड पे काफ़ी बड़े लेवल पे प्रदर्शित कर रहे हैं। तो उनमें जैसे आप देखते हैं C S I R, Council of Scientific and Industrial Research, Indian Space Research Organisation ISRO, Defence and Development Defence Research and Development Organisation, I C A R, Indian Council of Agriculture Research, Indian Council of Medical Research, Bhabha Atomic Research Centre, C DAC का मतलब होता है आ, दोस्तों जैसे आप कंप्यूटिंग के क्षेत्र में आप सुपर कंप्यूटर का नाम सुनते होंगे, तो सुपर कंप्यूटर के बारे में जैसे जितनी चीज़ें जो आप जानते हैं तो वो कौन डेवलप करता है बेसिकली। आप जैसे देखते हैं ये सी डैक है ना, हाल ही में इन्होंने क्या डेवलप किया है, प्रत्युष। प्रत्युष जो है भारत का सबसे बड़ा सुपर कंप्यूटर है आज के डेट में, देखें लेटेस्ट डेटा के हिसाब से, जो बेसिकली क्या है मौसम संबंधी ज़्यादा जानकारी देता है। और आपको बता दूं पेटाफ्लॉप्स क्षमता वाला एकमात्र और पहला भारत का यह सुपर कंप्यूटर सी डैक ने डेवलप किया। सी डैक का मतलब Centre for Development of Advance Computing, ठीक है। तो ये सी डैक ने डेवलप किया है, तो आप इसका योगदान भी ना भूलें। इसके बाद ऐसे देखते हैं कि आईआईटी, एनआईटी, ये भारत में जो इंजीनियर्स जो इतने बड़ी संख्या में आज जो है पूरे विश्व में छाए हुए हैं, इनका काफ़ी बड़ा योगदान है। तो आज के डेट में अगर देखें इन नंबर्स को तो इनके नंबर्स काफ़ी बढ़ गए हैं। तेईस आईआईटी, ठीक है, थर्टी वन एनआईटी, और ऐसे देखते हैं बाईस एम्स जो है, इसके बाद कुछ मैन्युफैक्चर होना, कुछ निर्माण के क्षेत्र में भी अभी है, अभी निर्माणाधीन है कहना चाहिए। तो अभी जो है इनका आ, इन संस्थानों का उल्लेख इसलिए भी कर रहा हूं क्योंकि ये आज भारत के विकास की गाथा को ये बयां कर रहे हैं। इसके बाद देखते हैं Indian Institute of Science, NDRI मतलब नेशनल डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट, और ऐसे बहुत सारे और दूसरे संस्थान भी हैं। तो ये सभी संस्थान क्या है, आज जो है भारत के साइंस एंड टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में हमारे प्रेजेंट सिनेरियो को प्रदर्शित कर रहे हैं।
ये तो दोस्तों हो गया आपका एक प्रारंभिक एंगल जिसमें आपने करंट की चीज़ों को देखा, लेकिन मैंने कहा कि कुछ चीज़ें हाल ही के दशकों में कुछ महत्वपूर्ण जो गतिविधियां हुई हैं उनका उल्लेख करना भी ना भूलें। तो जैसे कि बहुत सारे प्रौद्योगिकियां हैं स्पेस क्षेत्र में, अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी, तो अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी क्षेत्र में हाल ही की जो बड़ी-बड़ी घटनाएं हैं, जैसे हम गगनयान की ओर जा रहे हैं, भारत का पहला मानव मिशन, आदित्य एल वन, सूर्य के क्षेत्र, सूर्य का अध्ययन करने के लिए हम आदित्य एल वन मिशन की ओर जा रहे हैं। भारत अपना पहला स्पेस स्टेशन आने वाले समय में करने वाला है। इसके अलावा आज जो है इसके पूर्व में जो हो चुकी हैं, जैसे कि आप देखते हैं चंद्रयान टू, चंद्रयान वन, मंगलयान, 104 सैटेलाइट हमने सफलतापूर्वक लॉन्च किया जो किसी भी देश के द्वारा नहीं किया गया है। हमने काफ़ी भारी सैटेलाइट को लॉन्च किया G S L V mark three के द्वारा। हाल ही में कार्टोसैट सैटेलाइट लॉन्च किया। ये सब चीज़ों का थोड़ा उल्लेख कर लें क्योंकि ये अपने आप में काफ़ी बड़ी चीज़ें हैं। और आप देखते हैं कि हम अब इतना सक्षम हो चुके हैं कि विश्व में, विश्व के विभिन्न जो शक्तिशाली देश हैं उन देशों के उपग्रह को भी आज हम सफलतापूर्वक लॉन्च कर रहे हैं और वो हमसे सर्विसेज ले रहे हैं। इसके अलावा रक्षा क्षेत्र में आप देखते हैं, रक्षा क्षेत्र में पृथ्वी, अग्नि, त्रिशूल, नाग, आकाश और ब्रह्मोस जैसे शक्तिशाली हम क्या करते हैं, हम शक्तिशाली मिसाइल डेवलप कर चुके हैं। अब ऐसी स्थिति आ रही, हम ज़्यादा जो है आने वाले समय में हम इन चीज़ों को हम निर्यात भी करेंगे, यानी हम दूसरे देशों को बेचेंगे भी। तो ये एक अपने आप में काफ़ी बड़ा एंगल है। डीआरडीओ इसका एक महत्वपूर्ण संस्थान है, तो इसके बारे में थोड़ा ज़रूर उल्लेख कर लें। जो आप देखते हैं आज इक्यावन से भी ज़्यादा, इक्यावन लगभग प्रयोगशालाएं भारत में डीआरडीओ की कार्यरत हैं और आने वाले समय में इसका और विस्तार होने वाला है। परमाणु क्षेत्र में देखते हैं, आज भारत को, भारत के विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी क्षेत्र में इतना ज़्यादा विकास हो चुका है कि आज हम न केवल परमाणु अस्त्र बल्कि परमाणु ऊर्जा के क्षेत्र में हम काफ़ी बड़े लक्ष्य की ओर आगे बढ़ रहे हैं। और जैसा कि मैंने पूर्व की क्लास में बताया था कि वर्ष 2050 तक हमने ये ऊर्जा लक्ष्य निर्धारित किया है कि परमाणु ऊर्जा लगभग कुल ऊर्जा जरूरतों का एक चौथाई भाग होने वाला है और आने वाले समय में परमाणु के क्षेत्र में हम और ज़्यादा जो है सक्षम होने वाले हैं। तो ये चीज़ें आप लिख लें। सूचना प्रौद्योगिकी, भारत का सूचना एवं प्रौद्योगिकी विभाग काफ़ी ज़्यादा डेवलप है कह सकते हैं, क्योंकि सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री भारत में काफ़ी डेवलप है और सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री डेवलप होने के कारण जो है हम बहुत सारे ऐसे सॉफ्टवेयर का निर्माण कर रहे हैं और समूचे विश्व में हम क्या कर रहे हैं, अपने सॉफ्टवेयर का निर्यात कर रहे हैं। ठीक है, तो और बहुत बड़ी संख्या में हमारे यहाँ सॉफ्टवेयर साइंटिस्ट या सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स जो है यहाँ पे कार्यरत हैं। ठीक है, तो ये अपने आप में काफ़ी महत्वपूर्ण है। प्रत्यूष का मैं उल्लेख कर ही दिया था, तो ये चीज़ें भी हैं आपके लिए। इसके अलावा सूचना प्रौद्योगिकी के जो नए आयाम्स हैं, जो डिजिटल इंडिया मिशन है, हम उसकी ओर, उसकी मदद से हम क्या है, भारत में क्रांति लाना चाहते हैं और इसकी ओर तेजी से अग्रसर हैं। ठीक है, जैव प्रौद्योगिकी के भाग में भी थोड़ा आप जान सकते हैं, जैसे मैंने बताया कि डॉक्टर लालजी सिंह जो है भारत में जैव प्रौद्योगिकी के जनक कहे जाते हैं और लालजी सिंह के मदद से, या कहना चाहिए दो ऐसे क्षेत्र हैं, जैव प्रौद्योगिकी और कृषि प्रौद्योगिकी, यहाँ पे भी हमने तेजी से विकास करना प्रारंभ कर दिया है। हरित क्रांति बात हो, चाहे आप देखते हैं बहुत सारे रिसर्च की बात हो, इन क्षेत्रों में आज हम काफ़ी ज़्यादा सक्षम हो चुके हैं और नए नए ऐसे वैरायटीज, नए नए ऐसे जो चैलेंजेस हैं, हम इन प्रौद्योगिकी की मदद से हम क्या कर रहे हैं, दूर कर रहे हैं। इसके अलावा नैनो प्रौद्योगिकी के बारे में खास बात बताता हूँ। नैनो प्रौद्योगिकी में रिसर्च में मामले में विश्व में इंडिया सबसे टॉप पे है। तो कैन you believe कि हम उस लेवल पे पहुंच रहे हैं, आने वाले समय में हम नैनो टेक्नोलॉजी में भी बहुत बड़ी क्रांति लाने वाले हैं। तो यह है आपका। इसके बाद ऊर्जा प्रौद्योगिकी हमारे पिछले क्लास में ऑलरेडी मैंने डिस्कस किया ही था कि हम अपने नवीकरणीय ऊर्जा, रिन्यूएबल एनर्जी का पार्ट जो है भविष्य में काफ़ी बढ़ाने वाले हैं और नॉन रिन्यूएबल एनर्जी का पार्ट जो है घटाने वाले हैं। ये अपने आप में हमको ऊर्जा या विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी क्षेत्र में आत्मनिर्भरता को प्रदर्शित करता है। तो कुल मिला के मैं बता क्या रहा हूँ, बता ये रहा हूँ कि हम इसका जो स्केलेटल है, मतलब इसके अंदर का जो ढांचा है, वो ढांचा कुछ इन ज़रूरी बातों के साथ होना चाहिए। तो इतनी सारा, इतनी ज़्यादा आप डाइवर्सिटी जब आप अपने उत्तर में प्रदर्शित करते हैं तो एग्जामिनर बहुत आसानी से आपसे प्रभावित हो सकता है। अब लास्ट लास्ट में कंक्लूजन इस रूप में रखें कि भारत विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी क्षेत्र में आने वाले समय में काफ़ी ज़्यादा बड़ी क्रांति ला सकती है। ऐसा इसलिए क्योंकि भारत अपनी वैज्ञानिक जनशक्ति को तेजी से बढ़ा रही है। किसकी मदद से? इन संस्थानों की मदद से। और आपको पता होना चाहिए कि आने वाले समय में भारत की जो प्रौद्योगिकी है या भारत की जो वैज्ञानिक जनशक्ति है वो पूरी विश्व पटल पर छाने वाली है। तो इस प्रकार कुछ अच्छे शब्दावली या अच्छे सेंटेंसेस के साथ आप इसका, इसकी समाप्ति कर सकते हैं। तो इसके बाद अगर डेटा के बारे में अगर पूछा जाए तो इन सभी टेक्नोलॉजी से रिलेटेड कुछ भी ज़रूरी बातें, कुछ भी ज़रूरी फैक्ट्स या डेटा आप इसमें डाल सकते हैं। तो खासकर उन डेटा का ज़्यादा उल्लेख करें जो ज़्यादा न्यूज़ में रहते हैं, जैसे अंतरिक्ष है, रक्षा है, सूचना है, तो इन बातों का आप ज़रूर ध्यान रखें। इसके बाद आप ये प्रश्न जो है 175 शब्द में बहुत आसानी से लिख सकते हैं। तो मैंने पहले पूर्व की क्लास में बताया भी था, 175 शब्द मतलब 17 से 18 लाइन, तो आप 6 6 और 6 में आप बांट सकते हैं, या 5 5 और 5 में 3 पार्ट में डिवाइड कर लें, कंक्लूजन को लास्ट रूप में थोड़ा लिख लें।
आप ऐसी चीज़ों का मैं रिकमेंड करूंगा पॉइंट वाइज भी लिख सकते हैं, अदरवाइज आप पैराग्राफ वाइज भी लिख सकते हैं, क्योंकि कुल मिला के आपको इन सभी बातों को बहुत अच्छी तरह से वहां प्रेजेंट करना है। I hope ये बात आप समझ गए होंगे। अब कुछ अच्छे आंसर्स जो हैं, जो स्टूडेंट्स लिख रहे हैं, उनका नाम भी उल्लेख करना आवश्यक है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा इससे वो जो भी लाभान्वित हो रहे हैं, तो उनके नाम मैं बताना चाहूँगा। देवश्री विश्वास, नीतू, प्रिया तिवारी, अजय सिंह परिहार, अभिषेक पुरी, दसरू राम कोर्रम, सोनल यादव, ऐसे और भी बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं। दोस्तों मैं आप सभी को welcome करना चाहता हूं हमारे Discussion Community पोर्टल पे। आइए, लिखिए और अपना फीडबैक प्राप्त करिए, और इस प्रकार हमारे जो इनोवेटिव प्लेटफॉर्म की मदद से आप मेंस की प्रिपरेशन काफ़ी अच्छी तरीके से कर पाएंगे। मैं आपसे एक और आग्रह करना चाहूँगा, आपके ऐसे दूसरे फ्रेंड जो अभी तक इसका लाभ नहीं उठा पा रहे हैं, ज़रूर बताइए, शेयर करिए इन ज़रूरी बातों को, और जिससे कि वो भी लाभान्वित हो सकें। और जब जैसे जैसे आंसर राइटिंग करते जाएंगे आपके उत्तर में काफ़ी परफेक्शन आती जाएगी, और इसके बाद क्या है, आप अच्छे अंक की ओर और धीरे से धीरे आप फाइनली वो स्थान हासिल कर पाएंगे जो आप अपना भविष्य निर्धारित कर रखें, यानी कि आप एक अच्छे पोस्ट की ओर आगे बढ़ेंगे। ठीक है, तो इसी बातों के साथ, इन्हीं ज़रूरी बातों के साथ मैं आज का लेक्चर समाप्त करता हूं। हम मिलते हैं हमारे अगले लेक्चर्स में कुछ नए प्रश्नों के साथ। Thank you.
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए competition Community के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।